जय श्री राम। मैं Dr. Ankit Tyagi, आपका अपना Astrologer, numerologist, Lalkitab Vastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके सपने Facebook पेज और यूट्यूब चैनल पर। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर होने जा रहा है। बुद्धि के कारक ग्रह बुध 6 नवंबर 2023 की दोपहर चार बजकर ग्यारह मिनट पर मंगल द्वारा शासित राशि यानी वृश्चिक राशि में गोचर करने जा रहे हैं, जो बुध के शत्रु ग्रह हैं। इसका क्या प्रभाव पड़ेगा हर राशि पर, पूरी बारह राशियों की बात आज हम करेंगे। आपकी राशि पर इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है। मेष राशि की बात करें तो मेष राशि के जातकों के लिए बुध तीसरे और छठे भाव के स्वामी हैं और बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके आठवें भाव यानी दीर्घायु, अचानक होने वाली घटनाएं और बदलाव के भाव में होगा। मेष राशि के लिए गोचर अनुकूल प्रतीत नहीं हो रहा है, लेकिन आठवें भाव पर आपके लगन के स्वामी मंगल का आधिपत्य है, इसलिए आपको आठवें भाव के हानिकारक प्रभाव का अनुभव ज्यादा नहीं होगा। बस इस दौरान आप अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें, यह आपके लिए विशेष सलाह रहेगी। वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों के लिए बुध दूसरे और पांचवें भाव के स्वामी हैं और बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके जीवन साथी और बिजनेस पार्टनरशिप के सातवें भाव में होने जा रहा है। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर प्रेम विवाह करने वाले जातकों के लिए अच्छा साबित होगा। आपकी यह साझेदारी फायदेमंद साबित रहेगी। सातवें बुध भाव से बुध आपके लगन भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं, जिसके परिणाम स्वरूप यह अवधि आपके स्वास्थ्य के लिए भी अच्छी रहने वाली है। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के लिए बुध लगन और चौथे भाव के स्वामी हैं। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके शत्रु स्वास्थ्य, प्रतिस्पर्धा और चाचा के छठे भाव में होने जा रहा है। इसके परिणाम स्वरूप आपको इस दौरान अपने स्वास्थ्य के साथ साथ अपनी माता के स्वास्थ्य पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। जो लोग खुद का व्यापार करते हैं उन्हें इस समय सलाह दी जाती है कि कोई बड़ा रिस्क ना लें, अचानक आपके खर्चे बढ़ सकते हैं। कर्क राशि, कर्क राशि वालों के लिए बुध बारहवें और तीसरे भाव के स्वामी हैं। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके पांचवें भाव यानी शिक्षा, प्रेम संबंधों और बच्चों के भाव में होने जा रहा है और ये पूर्व पुण्य का भाव भी है। बुध बुद्धि के कारक हैं, ऐसे में पांचवें भाव में बुध का गोचर कर्क राशि के छात्रों के लिए बेहद शानदार साबित होने वाला है। इसलिए छात्रों को इस अवधि का सदुपयोग अपनी पढ़ाई की बेहतरी के लिए करना चाहिए। सिंह राशि, सिंह राशि वालों के लिए बुध दूसरे और ग्यारहवें भाव के यानी वित्तीय भाव के स्वामी। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके चौथे भाव यानी माता, घरेलू जीवन, घर, वाहन और संपत्ति के भाव में होने जा रहा है। आपके चौथे भाव में बुध का गोचर आपको चौथे भाव से संबंधित मामलों में निवेश करने के लिए प्रेरित करेंगे। विशेष रूप से रियल एस्टेट या प्रॉपर्टी के जो एजेंट्स हैं या उससे जुड़े हुए जो लोग हैं उस क्षेत्र से, उनके लिए अनुकूल रहेगा ये सिंह राशि वालों के लिए। कन्या राशि, कन्या राशि वालों के लिए बुध दसवें और लगन भाव के स्वामी हैं। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके तीसरे भाव में होने जा रहा है। यह भाव आपके भाई बहन, आपके शौक, छोटी दूरी की यात्रा, संचार कौशल का प्रतिनिधित्व करता है। लगन भाव के स्वामी बुध का तीसरे भाव में गोचर आपके बातचीत करने के ढंग को अधिक प्रभावी बनाएगा। बुध तीसरे भाव के, तीसरे भाव से आपके धर्म, पिता, गुरु के नौवें भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं, जिसके फलस्वरूप आपके पिता के साथ आपके संबंध काफी अच्छे रहेंगे और आप अधिक धार्मिक हो जाएंगे। तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए बुध बारहवें और नौवें भाव के यानी परिवार, बचत और वाणी के स्वामी हैं। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके दूसरे भाव में होने जा रहा है। दूसरे भाव में बुध के गोचर के परिणाम स्वरूप आप अपनी वाणी में नियंत्रण रखें और बातचीत करने का तरीका आपका बहुत प्रभावी रहेगा। बुध की आठवें भाव पर दृष्टि आपको अपने ससुराल वालों से सहयोग प्रदान करेगी और आप उनका आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। अगर हो सके तो सास ससुर की सेवा करें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों के लिए बुध ग्यारहवें और आठवें भाव के स्वामी है। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके लग्न भाव में हो रहा है। बुध वृश्चिक राशि में ही गोचर कर रहे हैं। सामान्य तौर पर यह गोचर अच्छा माना जाता है क्योंकि ये जातक को बुद्धि, अच्छा संचार कौशल और युवावस्था का आशीर्वाद देते हैं। और ग्यारहवें भाव के स्वामी का लग्न भाव में गोचर करने के फलस्वरूप आपको बेहतर आर्थिक जीवन का आशीर्वाद प्राप्त होगा, यानी फाइनेंशियल पोजीशन सुधरेगी। धनु राशि वालों के लिए बुध सातवें और दसवें भाव के स्वामी है। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके बारहवें भाव में यानी कि विदेश भूमि, जो विदेशी भूमि है, फॉरेन से संबंधित कार्य हैं, अस्पताल, खर्चे, एमएनसी कंपनियों के भाव में होने जा रहा है। बारहवें भाव में बुध का गोचर के परिणाम स्वरूप आपको विदेश से नौकरी के अवसर मिल सकते हैं या बाहर से कोई काम मिल सकता है आपको। स्वास्थ्य के लिहाज से बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके लिए उतार चढ़ाव भरा रहेगा, इसलिए स्वास्थ्य का ध्यान रखें। मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए बुध छठे और नौवें भाव के स्वामी है। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके ग्यारहवें भाव में होने जा रहा है और यह भाव वित्तीय लाभ यानी फाइनेंशियल गेन, इच्छा जो आपकी डिजायर्स हैं, बड़े भाई बहन और चाचा को दर्शाता है। मकर राशि वालों के लिए छठे भाव के स्वामी बुध का ग्यारहवें भाव में गोचर शत्रुओं के साथ चले आ रहे संघर्ष को हल करने के लिए अनुकूल साबित होगा। आप अपनी बुद्धिमत्ता और बातचीत करने के तरीके से अपने दुश्मनों को भी दोस्त बनाने में सक्षम रहेंगे। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातकों के लिए बुध पांचवें और आठवें भाव के स्वामी है। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके पेशे और कार्यस्थल के दसवें भाव में होने जा रहा है। दसम भाव में बुध का गोचर कुंभ राशि के उन छात्रों के लिए अनुकूल रहेगा जो पढ़ाई पूरी करके नौकरी करना चाहते हैं, नौकरी की इच्छा रखते हैं। इस अवधि में धन संबंधी लेन देन और जमीन जायदाद के फैसले उपयोगी साबित होंगे।
मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए बुध चौथे और सातवें भाव के स्वामी है। बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके नौवें भाव में होने जा रहा है और यह भाव धर्म, पिता, लंबी दूरी की यात्रा, तीर्थ यात्रा और भाग्य के भाव को दर्शाता है। यह अवधि मीन राशि के उन जातकों के लिए अच्छी साबित होने वाली है जो शादी के बंधन में बंधने की योजना बना रहे हैं। और वहीं बुध का वृश्चिक राशि में गोचर आपके करियर के लिए शानदार रहेगा। पेशेवर जीवन बहुत फूले फलेगा। व्यापारी हैं अगर आप तो विशेष ध्यान दें, कार्य अच्छा रहेगा। फिर मिलेंगे। जय श्री राम।